Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में हम एक सुंदर और सिंपल सा vanity Pouch बनाएंगे। तो इसके लिए एक हमें फैब्रिक चाहिए, एक फ्यूज़ पेपर या पेस्टिंग वाली बुकरम चाहिए और एक लाइनिंग के लिए कपड़ा चाहिए। इन तीनों पीसेस की लंबाई और चौड़ाई हमें बिल्कुल बराबर लेनी है। लंबाई हमें रखनी है 11 इंच और चौड़ाई हमें रखनी है 10 इंच, इस तरह से। और अब हम इस प्रिंटेड fabric के ऊपर फ्यूज़ पेपर को प्रेस की हेल्प से अच्छे से चिपका देंगे। अगर आपको ये vanity Pouch थोड़ा हार्ड बनाना है तो आप पेस्टिंग वाली बुकरम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम प्रेस की हेल्प से इसको अच्छे से चिपका देंगे। इसके साथ ही हमें एक ज़िप भी चाहिए होगी। आप चाहे तो वो ज़िप ले सकते हैं जिसमें स्लाइडर पहले से ही डला होता है, लेकिन यहाँ पर मेरे पास दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं। और अगर आपके पास भी इसी तरह की ज़िप है तो आप इस तरीके से स्लाइडर को ज़िप के अंदर डाल सकते हैं। तो सबसे पहले ज़िप के दोनों भागों में से आपको एक तार बाहर को निकाल लेनी है इस तरह से। और अब हमें स्लाइडर को इसके अंदर डालना है इस तरह से। और अब हम इन दोनों तारों को खींच देंगे ताकि स्लाइडर ज़िप के अंदर चला जाए। इस तरह से हम खींच देंगे और स्लाइडर अंदर चला गया है। अब हम इस ज़िप को यूज़ करेंगे पर्स के ऊपर। इसके बाद जिस कपड़े को हमने फ्यूज़ पेपर के साथ चिपकाया था उसे लाइनिंग के साथ हमें इस तरीके से अटैच करना है। लाइनिंग के ऊपर हमें रख देना है और चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है। इस तरीके से अच्छे से इसको चारों तरफ से सिल देना है। और अब एक्स्ट्रा कपड़ा अच्छे से कट कर देना है और इसको बिल्कुल सीधा-सीधा हमें काट लेना है। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने सारा कट कर दिया है और अब हम इसके ऊपर ज़िप लगाएंगे। तो यहाँ से हमारी लंबाई 11 इंच है और इसकी चौड़ाई हमने 10 इंच ली है। हमें zipper इस तरफ लगाना है जहाँ पर लंबाई 11 इंच है। तो यहाँ पर हमें ज़िप को रखना है उल्टा करके इस तरह से। ज़िप की राइट साइड और कपड़े की राइट साइड एक दूसरे को फेस करेगी। और अब हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है।
स्लाइडर के बिल्कुल पास सिलाई नहीं लगानी, थोड़ी सी दूरी पे ही हमें रखनी है। तो इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद इसको पलट के सीधा करेंगे और एक सिलाई यहाँ पर भी लगाएंगे। तो यहाँ टॉप स्टिच दे दिया है। अब हम इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करेंगे। बिल्कुल सीधा हमें फोल्ड करना है, टेढ़ा नहीं होना चाहिए। और अब हम ज़िप के दूसरी तरफ भी सिलाई लगाएंगे। इस तरह से। अब हम ज़िप को खोल लेंगे इस तरीके से और यहाँ पर भी टॉप स्टिच लगाएंगे। तो इसी तरह से हमने दोनों तरफ टॉप स्टिच लगा लिया है। अब हम इस पर्स के बिल्कुल बीच में कट लगाएंगे। हल्का सा कट इस तरफ लगाएंगे बिल्कुल सेंटर में, और हल्का सा कट हम इस तरफ भी लगा लेंगे। अब हम इस पाउच को इस तरीके से फोल्ड करेंगे कि जो ज़िप है वो बिल्कुल सेंटर वाले कट के ऊपर आए। ये देखिए, कट के बिल्कुल ऊपर ज़िप आए और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से। डबल सिलाई लगा लेंगे और इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी ज़िप को बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। अब एक्स्ट्रा धागे और ज़िप को कट कर लेंगे। अब हमें पाउच के चारों कोनों पर एक एक इंच के स्क्वायर्स ड्रॉ करने हैं। तो जहाँ पर हमने ये सिलाई लगाई है इसके ऊपर हमें एक इंच पर निशान लगाना है और साइड से भी हमें एक इंच पर निशान लगाना है। तो इसी तरह से हम चारों कोनों पर एक एक इंच के स्क्वायर्स ड्रॉ कर देंगे और अब इन्हें कट कर लेंगे। इस तरह से हम चारों कोनों से स्क्वायर्स को कट कर लेंगे।
और अब हम एक बार और सिलाई लगा लेंगे यहाँ पर, ताकि साइड से ये खुले नहीं। बिल्कुल बारीक बखिए से पक्की सिलाई हम यहाँ पर लगा लेंगे दोनों तरफ। अब हम ज़िप को खोलेंगे और इस तरीके से एक स्क्वायर को फ्लैट करके आपस में मैच कर लेंगे। और अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल अच्छे से थोड़ा-थोड़ा मार्जिन इसमें दबाना है और सिलाई लगानी है। इसी तरह से हम दूसरा स्क्वायर भी फ्लैट करेंगे और यहाँ से हम इस कपड़े को नीचे की तरफ ही रखेंगे सिलाई लगाते हुए और इसके ऊपर भी हम पक्की सिलाई लगा देंगे। इन स्क्वायर्स को ड्रॉ करते हुए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि चारों की लंबाई और चौड़ाई बिल्कुल बराबर हो, नहीं तो हमारा पाउच ठीक से नहीं बनेगा। और इसी तरह से हम बाकी के स्क्वायर्स को भी फ्लैट कर देंगे इस तरह से और सिलाइयाँ लगा देंगे। अगर आप थोड़ा बड़ा पर्स बना रहे हैं तो उसके लिए आप स्क्वायर्स भी बड़े बनाइएगा। तो इस तरीके से हमने चारों तरफ सिलाई लगा दी है और हमारा पर्स भी ये बनकर तैयार हो गया है। अब इसके हम अंदर से एक्स्ट्रा धागे कट करेंगे और अब हम इसको पलट के सीधा कर देंगे। और अगर आपको इस पर्स को थोड़ा हार्ड बनाना है तो आप फ्यूज़ पेपर की जगह पेस्टिंग वाली बुकरम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप चाहें तो कपड़े के अंदर फॉर्म डाल के क्विल्टिंग भी कर सकते हैं, तो भी बहुत सुंदर ये पर्स बनकर तैयार होगा। इस पर्स को बनाने के लिए आप अपने पुराने कपड़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं और क्योंकि ये बहुत स्पेशियस है तो इसके अंदर आप एक्स्ट्रा सामान स्टोर करके रख सकते हैं। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। और अगर आपको बैग्स के और इजी ट्यूटोरियल्स देखने हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। इसके साथ ही आप मुझे FACEBOOK पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.